चंडीगढ़ में फेडरेशन ऑफ प्राइवेट school एसोसिएशन के अध्यक्ष कुलभूषण शर्मा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। इस दौरान कुलभूषण शर्मा ने सरकार पर भेदभाव करने का आरोप लगाया है। कुलभूषण शर्मा ने हमारे संवाददाता पवन सिवर से खास बातचीत की है और क्या कुछ कहा है उन्होंने, सुनिएगा।
फेडरेशन ऑफ प्राइवेट school association के तमाम पदाधिकारी हमारे साथ हैं। आज चंडीगढ़ में मीडिया से रूबरू हुए हैं और निजी स्कूल के जो मुद्दे हैं उन मुद्दों पर सरकार को घेरा है। कुलभूषण जी, आज आपने ये कहा कि सरकार जो है वो निजी स्कूलों के विरोध में फैसले कर रही है, ये कैसे आपको लगता है कि सरकार निजी स्कूलों के विरोध में फैसले ले रही है?
देखिए, सबसे पहले जो है फैसला ये आया कि जो सक्षम अभिभावक है वो फीस दें, जो सक्षम नहीं है वो ना दें, और प्राइवेट स्कूल उनका नाम नहीं काट सकते और ऑनलाइन शिक्षा से ही वंचित करें। तो इस आप ही बताइए पवन जी कि इस आदेश का मतलब क्या है कि फीस दो ही ना। तो पहला तो आदेश ये गलत था, उससे प्राइवेट स्कूलों की फीस ही नहीं आई। अब ये कह दिया कि पैसे दो या ना दो, गवर्नमेंट स्कूल में आ जाओ और एसएलसी के लिए अप्लाई करने की भी जरूरत नहीं है। जो वन सेक्शन 136 कहता है उस कानून की भी पालना करने की जरूरत नहीं है। गवर्नमेंट स्कूल में आओ, गवर्नमेंट स्कूल का प्रिंसिपल अपने आप मेल करेगा, अब 15 दिन में ऑटोमेटिक एसएलसी मानी जाएगी, फीस दो या ना दो। तो सीधा इससे जाहिर होता है कि प्राइवेट स्कूलों से सौतेला व्यवहार है, उनके बच्चों के साथ सौतेला व्यवहार है, उनके शिक्षकों से सौतेला व्यवहार है। अच्छा तो ये बनता कि जो महामारी के समय में जो जहां पर था उसको वहां रहने दिया जाता और उसको सपोर्ट किया जाता मॉरली। लेकिन इस तरह की अव्यवस्था फैलाना सरकार का काम नहीं। सरकार का काम है कि किसी का रोजगार ना जाए, प्राइवेट स्कूल के टीचर का भी रोजगार ना जाए, प्राइवेट स्कूल भी सड़क पे ना आए, वो भी बर्बाद ना हो, क्योंकि उनकी बर्बादी से बहुत सारे और चीजें भी जुड़ी हैं, वो भी बर्बाद होंगी।
कुलभूषण जी, आपने कहा कि सरकार इस तरीके का जो है वो सौतेला व्यवहार कर रही है, लेकिन कोरोना से पूरा विश्व जूझ रहा है और निजी स्कूल ने भी मनमानी की और कई स्कूल ने अपने फीस बढ़ाने के लेटर जारी कर दिए। जब इस तरह की एक परिस्थिति से देश जूझ रहा था तो आपको लगता है कि फीस बढ़ाने का फैसला लेना उचित है?
देखिए, जो फीस बढ़ाने का फैसला था, हम 1 जनवरी तक सभी स्कूल अपनी फॉर्म 6 में फीस को शो करते हैं। बहुत सारे स्कूलों ने जो फॉर्म 6 नहीं, जिसको फीस नहीं बढ़ानी होती है, जिसके संसाधन संपन्न होता है या वो नहीं बढ़ाना चाहता, उस फॉर्म को नहीं भरता। तो सरकार को अप्रैल से पहले पहले उसका निर्णय करना होता है। सरकार ने सबको जो है पारित कर दिया था, उसी के अकॉर्डिंग सारे फीस मांग रहे हैं और ये कानूनन भी है।
और अगर कोई स्कूल में नहीं जा रहा उसके बावजूद वो स्कूल के बिल्डिंग का या ट्रांसपोर्ट का खर्चा क्यों दे?
देखिए, जो ट्रांसपोर्ट की बात है, स्कूल वालों ने भी ट्रांसपोर्ट फीस नहीं मांगी है बहुत सारी, जबकि उससे उनकी परिस्थिति क्या आ रही है कि फ्यूल के चार्जेस सिर्फ ट्वेंटी परसेंट है। आप बताइए ड्राइवर कंडक्टर कहाँ जाएंगे? तो ऐसे में सरकार आगे आए, ड्राइवर कंडक्टर की सैलरी दे दे। बसों के लोन है, बसों के इंश्योरेंस है, लॉकडाउन के दौरान सरकार एक काम करे, हम उनसे ट्रांसपोर्ट चार्जेस नहीं ले भी नहीं रहे हैं, तो लॉकडाउन के दौरान जितनी हमारी किस्तें बनती है सरकार भी माफ़ कर दे। लॉकडाउन के दौरान जो हमारे बिजली के बिल है, हम कह रहे हैं एक्चुअल ले लो, आप तो एवरेज लाखों रुपए ले रहे हो। लॉकडाउन के दौरान हमारे प्रॉपर्टी टैक्स भी सरकार माफ़ कर दे। सरकार अपना कुछ भी माफ़ नहीं करना चाह रही और उल्टा जो है भ्रम फैलाना चाह रही। इसीलिए हमने कहा कि सरकार इस दौरान लोअर मिडल और मिडिल क्लास के अभिभावकों को तीन हजार रुपये महीना की मदद करे ताकि ये स्थिति से निकला जा सके। ये बच्चे भी सरकार के, जब सरकारी स्कूलों के बच्चों पे खर्च सरकार लगातार कर रही है, मिड डे मील भी दे रही है, किसी चीज़ पे कटौती नहीं कर रही, तो थोड़े दिन अगर संकट में मिडिल क्लास है, लोअर मिडिल क्लास है, तो उन्होंने अगर अपनी मर्जी से प्राइवेट स्कूल चुने तो उनकी मदद अगर सरकार कर दे तो सरकार को क्या जाएगा? क्या सरकार इनको अपना नागरिक नहीं समझती, लोअर मिडिल क्लास और मिडिल क्लास जिनके बच्चे प्राइवेट स्कूल में पढ़ते हैं?
की बात कर रहे हैं कि सरकार मिडिल और लोअर मिडिल फैमिलीज़ को तीन हज़ार रुपये दें और वो फिर स्कूल को अपने बच्चों की फीस या जो भी खर्चा उनका हो रहा है उसको पे करें। सरकार तो सीधा कहेगी कि अगर आपको इस तरह की कोई असुविधा या दिक्कत लग रही है तो आप सरकारी स्कूल में आइए, और उन्होंने तो कह भी दिया कि एसएलसी लेने की ज़रूरत भी नहीं है।
तो सरकार एक चीज घोषित कर दे कि सरकारी स्कूल में क्या बच्चे फ्री हैं, लोअर मिडल और मिडल के टैक्स से ही वहां पर जो है तनख्वाहें दी जाती हैं और एक बच्चे पे पाँच हज़ार से आठ हज़ार रुपये महीना खर्च हो रहा है, यानी वहां पर भी लोअर मिडल को पीसा जाएगा, खर्चा तो वहां भी पड़ना है। तो अगर यहाँ पर तीन हज़ार रुपये देकर छः लाख टीचरों का रोजगार भी तो बचेगा। मान लो सरकारी स्कूल में सारे बच्चे चले जाते, छः लाख शिक्षकों का क्या होगा जो प्राइवेट स्कूल में पढ़ रहे हैं? क्या उनकी जिम्मेदारी मनोहर लाल खट्टर जी की और हरियाणा सरकार की नहीं है? अब आप बताइए, वो छह लाख शिक्षकों का क्या होगा, बीस हजार स्कूल संचालकों का क्या होगा? क्या इस कोरोना महामारी में उनको मरने के लिए छोड़ दिया जाएगा?
तो अब क्या रणनीति है आपकी फेडरेशन की?
हमारी सरकार से ये गुहार है कि एक तो ये स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट वाला आदेश तुरंत आप वापस लें, क्योंकि आपकी ही वजह से प्राइवेट स्कूलों ने फीस नहीं ली थी। अब इस समय आप इस तरह का गैर कानूनी पत्र, इसको हमने हाई कोर्ट में भी चैलेंज कर दिया, इसको वापस लें। और दूसरा, लोअर और मिडिल क्लास के बच्चे जो हमारे पास पढ़ते हैं उनके अभिभावकों में मैं बार बार कह रहा हूँ, तीन हजार रुपये प्रति माह की लॉकडाउन के दौरान मदद करें। उसके बाद तो पेरेंट अपने स्कूलों को अपने आप फीस दे देंगे, लेकिन इस दौरान जो है सरकार को आगे आके मदद करनी चाहिए ताकि ये सारा ताना बाना जो है चेन है ये टूटे ना। अगर छह लाख शिक्षक बेरोजगार होंगे, उनके आगे रोजी रोटी का संकट होगा, तो ये हरियाणा की एक बहुत बड़ी आबादी प्रभावित होगी।
तो आप इन सब मांगों के साथ सरकार के सामने हैं, लेकिन अगर सरकार एसएलसी का फैसला वापस नहीं लेती है तो फिर क्या कदम होगा?
देखिए, कोर्ट पे तो हम जा ही चुके हैं, हमें पूरी उम्मीद है कि कोर्ट से हमें न्याय मिलेगा, क्योंकि ये बिल्कुल गैर कानूनी है।
दूसरा, अगर सरकार हमारे साथ इस तरह का व्यवहार जारी रखेगी, सौतेला व्यवहार, तो हम भी सरकार से सहयोग करना बंद कर देंगे। कोई भी इंफॉर्मेशन हम सरकार को देना बंद कर देंगे और कोई भी कुर्बानी, कोई भी आंदोलन भी करना पड़ा तो फेडरेशन और HARYANA के कोई भी स्कूल संचालक और शिक्षक पीछे नहीं हटेंगे।
तो ये जो है वो प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन के तमाम पदाधिकारी हमारे साथ थे। कुलभूषण जो हैं उनका ये कहना है कि सरकार निजी स्कूलों के साथ सौतेला व्यवहार कर रही है। साथ ही जो एसएलसी जो निजी स्कूलों से नहीं लेने का जो फैसला सरकार ने किया है, इस फैसले को तुरंत वापस लेने की मांग की है। साथ ही उन्होंने ये भी जानकारी दी कि इस मामले को लेकर वो कोर्ट गए हैं और कोर्ट से उन्हें न्याय की उम्मीद है। वीडियो जर्नलिस्ट विजेंद्र सिंह के साथ पवन सिंह और Janta TV, चंडीगढ़।